नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और पिछली वीडियो में मैंने आपको कुछ ज्योतिष में जो इम्पोर्टेंट योग थे, जो नॉर्मली कुंडली के अंदर बन जाते हैं, जिनको देखना जरूरी होता है, उनके बारे में आपको बताया था। आज भी कुछ मैं ऐसे ही योगों के बारे में आपको बताऊँगा। होता क्या है कि इससे पहले कि मैं विश्लेषण करूँ, थोड़ा सा आपको आइडिया मैं दे देता हूँ कि कुंडली में जो स्वामी हैं, भाव के स्वामी हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट भावों में जाते रहते हैं। कुंडली में जो ग्रह हैं, हम जानते हैं कि वो विभिन्न भावों में जाते रहते हैं। ऐसा हो सकता है कि लगन का स्वामी दूसरे भाव में जाए और दूसरे भाव का स्वामी लगन में आ जाए, मतलब क्षेत्र परिवर्तन होता रहता है आपस में। तो ऐसे योग जो बनते हैं उसमें क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए, ऐसे योग बनते हैं क्या, तो उनके लिए याद कर लीजिए कि लग्नेश अगर सेकंड भाव में गया हो, पहले भाव का स्वामी सेकंड भाव में हो या सेकंड भाव का स्वामी पहले भाव में हो, लग्नेश फोर्थ में गया हो या फोर्थ भाव का स्वामी लगन में हो, लग्नेश पंचमेश पंचम में गया हो या पंचम भाव का स्वामी लगन में हो, लग्नेश सातवें भाव में गया हो या सातवें भाव का स्वामी लगन में आया हो, लग्नेश नवे भाव में गया हो या नवम भाव का स्वामी लगन में आया हो, लग्नेश दशम भाव में गया हो या दशम भाव का स्वामी लगन में आया हो, और लग्नेश लाभ भाव में गया हो या लाभेश लगन में आया हो, या सेकंड भाव का स्वामी धनेश जिसे कहते हैं हम लोग, वो चौथे भाव में गया हो और चौथे भाव का स्वामी धन भाव में आया हो, ये भी हो सकता है। धनेश जिसको सेकंड भाव का स्वामी कहते हैं हम, पंचम भाव में गया हो और पंचमेश धन भाव में आया हो। इसी प्रकार धनेश भाग्य में हो और भाग्येश धन भाव में हो, धनेश दशम भाव में हो और दशमेश धन भाव में हो, धनेश लाभ भाव में हो और लाभेश धन भाव में हो। तो और फिर इसके अलावा जितने भी योग हैं, ऐसे मिला के टोटल ये योग जो बनते हैं अट्ठाईस योग बनते हैं। इन योगों को ध्यान रखना बड़ा आवश्यक है। इसी प्रकार से चौथे भाव का स्वामी पांचवें भाव में, पांचवें का चौथे भाव में, चौथे भाव का स्वामी सातवें भाव में, सातवें का चौथे भाव में, चौथे भाव का स्वामी भाग्य भाव में, भाग्य भाव का स्वामी चौथे भाव में। इस तरीके से हम लोग चलेंगे। पांचवें भाव का स्वामी सप्तम भाव में, सप्तमेश पंचम में, पंचम भाव का स्वामी लाभ भाव में, लाभ भाव का स्वामी पंचम भाव में, या सप्तमेश दशम में और दशमेश सप्तम में। तो ये जो योग बन रहे हैं, ये जो क्षेत्र परिवर्तन है जो मैंने आपको बताया कि भाग्येश भाव भाग में चला जाए, भाग्य लाभ भाव में चला जाए और लाभेश भाग्य भाव में आ जाए, तो ये बड़े इंपॉर्टेंट योग होते हैं। ये अट्ठाईस योग हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर ये क्षेत्र परिवर्तन आपकी कुंडली में आपको दिखाई पड़ता है तो आप समझ जाइए कि इनको महायोग कहा जाता है और इनका फल बहुत अच्छा होता है। इन इन महायोग में जो व्यक्ति पैदा होता है उस पर लक्ष्मी की कृपा होती है, धन धान्य से वृद्धि रहती है उसके घर पे हमेशा। ऐसा जातक अनेक व्यक्तियों का स्वामी होता है, यानी बहुत सब व्यक्तियों पर राज करने वाला होता है। किसी कंपनी में सीईओ होता है, किसी कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट होता है, सुंदर वस्त्र और आभूषण धारण करने वाला होता है, राजा या सरकार से सम्मानित होता है, राजा या सरकार से सम्मानित व्यक्ति होता है और पुरस्कृत होगा, उच्च पदवी पे काम करेगा और उसे राजा से अधिकार मिलेगा। तो ऐसे व्यक्ति को हम बहुत महत्वपूर्ण कहते हैं और महायोग में उत्पन्न व्यक्ति कहते हैं। धन, पुत्र और सवारी की प्राप्ति होती है उससे। तो ये अट्ठाईस योग हैं। ऐसे ही मैं कुछ योग आपको और दिखा रहा हूं, उनको भी आप देख लीजिए, जिनको हम दैन्य योग बोलते हैं। दैन्य योग मिला के टोटल मिला के बत्तीस हैं, तीस योग हैं, माफ कीजिएगा, दैन्य योग टोटल मिला के तीस योग हैं। ये योग भी आप देख लीजिएगा, मैं बताने में समय व्यर्थ नहीं करूंगा, आप इनको पढ़ लीजिएगा, आपके पास ये रिकॉर्डिंग तो रहेगी कि अगर बारहवें भाव का स्वामी लगन में आ जाए, लगन का स्वामी बारहवें भाव में आ जाए, इसमें बेसिकली वो है कि जो आपके अशुभ भावों के स्वामी हैं वो एक्सचेंज करते हैं अगर आपके शुभ भावों से, तो क्या प्रॉब्लम होती है। यदि व्यय भाव का स्वामी पंचम में हो और पंचम भाव का स्वामी व्यय भाव में आ जाए, मतलब बारहवें भाव चल रहा है अभी। उसी प्रकार कौन सा और भाव होता है, आठवां भाव होता है। आठवें भाव का स्वामी लगन में हो और लग्नेश अष्टम में हो, आठवें भाव का स्वामी धन भाव में हो और धनेश अष्टम में हो, फिर आठवें भाव का स्वामी तीसरे भाव में हो और तीसरे भाव का स्वामी अष्टम में हो। उसके बाद में अशुभ भाव कौन सा आता है, छठा भाव आ जाता है। तो छठे भाव का स्वामी लगन में हो और लग्नेश छठे भाव में हो, छठे भाव का स्वामी धन में हो और धनेश छठे भाव में हो। इस तरीके से आपको देखने हैं। तो जो ये छह आठ बारह वाले हैं, जब ये स्थान परिवर्तन करते हैं डिफरेंट भावों से, तो ऐसे योग तीस योग दैन्य योग कहलाते हैं। और दैन्य योग में उत्पन्न व्यक्ति क्या होता है, ये व्यक्ति स्वयं मूर्ख यानी इंटेलिजेंट नहीं होता, विवेक और बुद्धिमान उसमें कमी होती है, विवेक की कमी होती है, बुद्धिमानी की कमी होती है, दूसरों की निंदा करने वाला होता है, दुष्ट कर्म करने वाला होता है, शत्रुओं से पीड़ित रहता है, शत्रु उसे हमेशा परेशान करते रहते हैं, क्रूर वचन बोलता है और स्थिर मति का नहीं होता, बुद्धि उसकी स्थिर नहीं रहती, क्योंकि बुद्धि विवेक उसके पास नहीं होता, तो बुद्धि उसकी ढंग से काम नहीं करती। जो भी कार्य करता है उस कार्य में कोई ना कोई विघ्न आ जाता है, वो कार्य जो है किसी न किसी रूप से गड़बड़ हो जाता है। तो ये थे ये वाले योग। अब आते हैं खल योग। खल योग जो है वो बनता है तीसरे भाव के स्वामी से अगर एक्सचेंज हो, यानी लग्नेश तीसरे भाव में हो, तीसरे भाव का स्वामी लगन में हो, धनेश तीसरे भाव में हो और तीसरे भाव का स्वामी धन भाव में हो, तृतीय चौथे भाव में हो और चौथे भाव का स्वामी तीसरे भाव में हो, तृतीय पंचम में हो और पंचमेश तृतीय भाव में हो, तीसरे भाव का स्वामी सप्तम में हो और सप्तम भाव का स्वामी तीसरे भाव में हो, तीसरे भाव का स्वामी भाग्य भाव में हो और भाग्य भाव का स्वामी तीसरे भाव में हो, और तीसरे भाव का स्वामी लाभ भाव में हो और लाभ भाव का स्वामी तीसरे भाव में हो, तो ये खल योग कहलाता है। ये अक्सर मिल जाते हैं कुंडली के अंदर अगर आप देखेंगे तो इसको जरा ध्यान रखिएगा। खल योग के क्या नुकसान होते हैं, तो जो व्यक्ति खल योग में उत्पन्न होता है वह कभी अनाचार के मार्ग पे चलने वाला, कभी सदाचार के मार्ग पे चलने वाला, तो कभी तो वो गलत रास्ते पे चलता है, कभी बहुत सही रास्ते पे चलता है, कभी वो बहुत अच्छा होता है, कभी वो बहुत बुरा होता है, कभी बहुत सौभाग्यशाली होगा, उसका भाग्य चमकेगा, वो बहुत ऊंचाइयों तक जाएगा, कभी वो बहुत ऊंचाइयों तक आ जाता है, कभी शुभ वाणी बोलने वाला होता है, कभी दुष्टवाणी बोलने वाला होता है, मतलब उसमें दोनों प्रभाव आ जाते हैं। तो ये योग उत्तम नहीं माना गया है क्योंकि इसके शुभ प्रभाव कम है, अशुभ प्रभाव ज्यादा होते हैं। शुभ प्रभाव तो आते हैं इसमें कि वो कभी कभी अच्छे मार्ग पे चलता है, दूसरों की सेवा भी करता है, शुभ वाणी भी बोलता है, लेकिन उसके साथ साथ जो दूसरे मार्ग हैं या जो दूसरे भाव हैं उसमें ये प्रॉब्लम हो जाती है कि ये अशुभ चीजों से ग्रसित हो जाता है। तो इसलिए इसका फल उत्तम नहीं माना गया है खल योग का, और शुभ प्रभाव इसे कम है, अशुभ प्रभाव ज्यादा है, इसलिए खल की संज्ञा इसको दी गई है। तो ये कुछ योग थे जो मैंने आपको बताए, जो नॉर्मली कुंडली के अंदर मिल जाते हैं, जिनको ध्यान से अगर आप देखें, इनको आप ध्यान से देखेंगे तो ये मिल जाएंगे। इनका अर्थ लगाने में अब आपको चिंता नहीं रहेगी, अब आप देखिएगा इनका अर्थ लगाने में। तो मैं आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। समझ में नहीं आया हो तो काइंडली कमेंट कर दीजिएगा, कोई भी चीज़ शेयर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। इसके अलावा हम एडवांस astrology का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड हों दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।